इस यात्रा को काफ़ी समर्थन मिल रहा है। इस पार्टी का कोर वोटर जो है वो निषाद समाज है, लेकिन ऐसा नहीं है कि बाकी लोगों की एंट्री नहीं है। भाजपा को नहीं, माने हर आदमी को, हर पार्टी को ये दिखाना है। तो आप बता दीजिए Rajput किस पार्टी में नहीं है कि इनमें जो कहते हैं वही करते हैं। इन ये is a man of commitment. जो मुद्दा है इनका, उस मुद्दे को मैं भी सपोर्ट करता हूँ।
जो आरक्षण की बात करेगा Mukesh Sahani की पार्टी या फिर जो मल्लाह समाज है, वोट उसी को देगा। और इस मुहिम को लेकर Mukesh Sahani गांव की ओर निकल चुके हैं। 101 दिनों का यात्रा है जिसमें 80 जिलों को टच करना है, बिहार नहीं यूपी और झारखंड को भी। मेरे साथ बातचीत करने के लिए पार्टी के वरिष्ठ नेता पूर्व आईपीएस बीके सिंह सर हैं। सर, पहला सवाल है कि जो एक मुहिम आप लोगों ने चलाई है, लगता है कि रंग आया, हालांकि पहला रुझान दिख रहा है कि भाई समर्थन मिल रहा है, आगे के बारे में क्या सोचा आपने?
नहीं, इस यात्रा को काफ़ी समर्थन मिल रहा है। दो दिन अभी यात्रा चली है, छब्बीस और सत्ताईस तारीख को, और उसमें काफ़ी लोग आए, काफ़ी लोग शरीक हुए। और पहली यात्रा जो थी वो मोकामा तक गई थी। माने हर एक किलोमीटर के बाद पाँच सौ हज़ार लोग खड़े रहते थे रोड पे, और जहाँ सभाएं होती थी वहाँ तो काफ़ी ज़्यादा लोग रहते थे। जी
कहा जा रहा है कि भाई ये जो सभा जो दिख रही है, जो भीड़ दिख रही है, एक तरह से भाजपा को अपनी ताकत का एहसास भी कराना है, तो इसलिए आप लोग कर रहे हैं ये सब।
जी जी, भाजपा को नहीं, माने हर आदमी को, हर पार्टी को ये दिखाना है कि जैसे लोग, कुछ लोगों को ये भ्रम है कि जो निषाद समाज है वो हमारे नेताजी के साथ पूरी तरह से नहीं है, या कुछ वोट इनका जो है इधर उधर चला जाता है अदर कंसिडरेशन से। तो इस चीज़ को दिखाने के लिए ये यात्रा है कि देखिए ये लोग हमारे साथ जुड़े हैं, और साथ के साथ ये जो इस यात्रा का नाम दिया गया है संकल्प यात्रा, इस यात्रा में क्या हो रहा है कि गंगा जल लोगों को दिया जा रहा है, और गंगा जल लेके ये जो इनके जिनको मानते हैं देवी देवताओं को, अपने पूर्वजों को, उनके मान उनका नाम लेके और ये इनको कसम खिलाया जा रहा है कि आप अपने बच्चों के भविष्य के बारे में अगर सोचते हैं तो आप अपना वोट जो है सोच समझ के देंगे, दूसरे कंसिडरेशन पे नहीं देंगे, और वीआईपी पार्टी के साथ आप अपना समर्थन देंगे। और अभी तक जहां हम लोग घूमे हैं सारे लोगों ने इस चीज़ को माना है। साथ में हमारे नेताजी हर जगह ये भी लोगों को बता रहे हैं कि आप एक रोटी कम खाएं लेकिन अपने बच्चों को शिक्षित करें, क्योंकि शिक्षा ही वो कुंजी है जो कि बिना किसी पूंजी के किसी बच्चे को ऊंची जगह पे पहुंचा सकती है, उसको समर्थवान बना सकती है, उसको शक्ति शक्तिशाली बना सकती है।
एक सवाल अब आपको लेकर ले लेते हैं, चूँकि आप पार्टी ज्वाइन किए हैं, प्रशासनिक सेवा का एक लंबा अनुभव रहा है, अचानक से राजनीति दिल में ख्याल कहाँ से आ गया कि राजनीति करना है?
इसका देखिए, जो भी आदमी ब्यूरोक्रेसी में रहता है, ब्यूरोक्रेसी का मतलब है कि जो सरकार पॉलिसीज़ बनाती है उसको इम्प्लीमेंट करना ब्यूरोक्रेसी का काम है। चाहे वो आईएएस अफसर हो, आईपीएस अफसर हो, आईआरएस हो, कोई भी हो, वो सरकार की बनाई हुई नीतियों को अमल में लाता है। अब सरकारी कर्मचारी जो 32-35 साल की नौकरी करता है उसके पास काफ़ी एक्सपीरियंस हो जाता है और अंदर से एक इच्छा होती है कि जब हम लोग पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करते हैं तो कई बार लग, खामियां नज़र आती है पॉलिसी में, लगता है कि अगर इसमें ये चीज़ होता तो और अच्छा होता, इसे और जनता को फ़ायदा मिलता। तो मेरी भी इच्छा है कि जो पॉलिसी फॉर्मुलेशन जहां होता है उसमें मेरी भागीदारी हो, और भागीदारी तभी सुनिश्चित की जा सकती है जबकि आदमी लेजिस्लेचर में आए, और उसका रास्ता पॉलिटिक्स के थ्रू ही है।
नहीं, आ, सवाल था कि भाई मल्लाहों की पार्टी, mukesh sahni vip हैं क्यों, चूँकि आप Rajput समाज से आते हैं और कहा जाता है कि Rajput जो है वो जो स्वर्ण समाज है वो भाजपा का रीढ़ है, भाजपा का कोर वोटर माना जाता है, तो भाजपा नहीं वीआईपी हैं क्यों?
देखिए, अगर इस बात का मैं जवाब दूं एम्पिरिकली तो आप बता दीजिए Rajput किस पार्टी में नहीं है?
सब पार्टी में,
सब पार्टी में है। किसी भी संविधान के हिसाब से ना रिलीजन बेस्ड कोई पार्टी हो सकती है, ना कास्ट बेस्ड पार्टी हो सकती है। हाँ, कोर वोटर होते हैं, हर पार्टी का कोर वोटर होता है, ठीक है। तो इस पार्टी का, जिस पार्टी को हमने ज्वाइन किया है, निश्चित रूप से इस पार्टी का कोर वोटर जो है वो निषाद समाज है, लेकिन ऐसा नहीं है कि बाकी लोगों की एंट्री नहीं है, ठीक है। और जहाँ तक इस पार्टी को ज्वाइन करने का सवाल है कि मैंने क्यों ज्वाइन किया इस पार्टी को, और भी पार्टियां हैं, तो मेरी मुलाकात इनसे है काफ़ी दिनों से, mukesh sahani जी से, और मुझे ये लगा बातचीत में, इंटरेक्शन में, या इनका जैसे भाषण भाषण हमने सुना, इनके संवाद सुने, कि इनमें सच्चाई है। इनमें सच्चाई है कि ये जो बोलते हैं वही करते हैं। ऐसा नहीं, बहुत लोगों को हमने देखा है, पुलिस में रहने का एक अनुभव ये भी है कि झूठ पकड़ना कंपैरेटिवली बाकी लोगों से हम लोगों को आसान होता नहीं, नेता नहीं, मतलब कि हर तरह के लोग।
नेताओं को खास तौर पे आप लोग
तो उस, हालांकि ये परफेक्ट नहीं है, लेकिन हमको लगा कि इनमें जो कहते हैं वही करते हैं। इन ये he is a man of commitment, पहली चीज़। दूसरी चीज़ की जिस इशू पे जो मुद्दा है इनका, उस मुद्दे को मैं भी सपोर्ट करता हूँ। मैं भी चाहता हूँ कि इस देश में कोई गरीब नहीं रहे, कोई पिछड़ा। ये अब अभी यहाँ यहाँ पर जो कैटेगरीज बनी है वो अच्छा नहीं शो करता है कि ये फॉरवर्ड हैं, ये बैकवर्ड हैं। बैकवर्ड में भी दो बन गया, पिछड़ा, अति पिछड़ा। पहले दलित हुआ करता था, अब दलित में भी दो बन गया, दलित और महादलित। कब तक ये चलेगा? सत्तर साल आज़ादी के हो गए, सबको फॉरवर्ड होना चाहिए, सबको फॉरवर्ड। कोई इस देश में सोच से नहीं, जो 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 रिसोर्सेज हैं, सबके पास रिसोर्स होना चाहिए। बेसिक मिनिमम रिक्वायरमेंट जो आदमी का होता है, शिक्षा की सुविधा, स्वास्थ्य की सुविधा, ठीक है, काम करने के लिए अवसर, तो ये सबको होना चाहिए। ठीक है, मैं ये नहीं कहता हूँ कि हर आदमी को जो है मिलियनायर और बिलियनायर होना चाहिए, लेकिन इतना तो होना चाहिए कि वो एक खुशहाल जीवन खुद और अपने परिवार को बिता सके, बिता परिवार के साथ बिता सके। तो ये जो कॉज है इनका, वो कॉज मेरा भी है। सवर्ण हम हो या जो भी हो, लेकिन ऐसा नहीं हम मानते हैं कि हम ही केवल अच्छे स्थिति में रहे और बाकी जनता भीख मांगे, नहीं।
एक अंतिम सवाल ले लेते हैं आपसे, चूँकि राजनीति में जो भी लोग आते हैं इच्छा होती है कि भाई चुनाव लड़ा जाए, सदन में पहुंचा जाए। आपकी भी इच्छा रही होगी कि भाई अब सदन, चूँकि आप कह रहे हैं कि भाई नियम कानून की बात कर रहे हैं, इम्प्लीमेंट आपने एक लंबा अनुभव रहा है, तो इच्छा तो रही होगी कि भाई अब राजनीति में जाकर अब चुनाव लड़ा जाए।
देखिए, पॉलिटिकल पार्टी के कुछ कार्य होते हैं, तो जैसे एक कार्य है कि जनता को जागरूक करना, उसको उसके अधिकार और कर्तव्यों की जानकारी देना, एक कारण ये भी है, ये भी करेंगे। और एक चीज़ ये भी है, पॉलिटिकल पार्टी का लक्ष्य ये होता है कि हम, मेरी भी सत्ता में भागीदारी हो। जब तक सत्ता में आपकी भारी भागीदारी नहीं होगी तो जो आपकी विचारधारा है उसको आप अमल नहीं ला सकते हैं। तो जो भी पॉलिटिकल पार्टी के फंक्शंस हैं, जैसा आपको बताया, उसके लिए मैं तैयार हूँ।
कहाँ से तैयारी कर रहे हैं कुछ?
नहीं, देखिए, ये तो कहाँ और किस चीज़ की तैयारी है, तो ये चूँकि मैं एक पार्टी को ज्वाइन किया हूँ और पार्टी का एक शीर्ष नेतृत्व होता है और वो जो भी डिसाइड करेगा, जैसा भी अगर हमको कहे कि संगठन का काम करिए, संगठन का काम करने के लिए तैयार हैं। अगर कहे कि भाई आप इलेक्शन चुनाव लड़िए, तो मैं चुनाव लड़ने के लिए भी तैयार हूँ। ठीक है, तो पार्टी का जैसा होगा निर्णय उसके अंदर ही रहना है।
जो पार्टी का निर्णय होगा वही सम्मान होगा। मुकेश सहनी की जो मुहिम चली है उनमें बड़ी भूमिका इनकी भी है और हाल में के दिनों में पार्टी को ज्वाइन की है और प्रशासनिक सेवा का एक लंबा अनुभव रहा है और अब राजनीति करने की इच्छा है, क्योंकि चीज़ों को इन्हें बहुत करीब से देखा है। अब जो है वो सब कुछ ठीक करने का जो है इच्छा है, वो जो सपना है वो साकार करने के लिए राजनीति में आए हैं। फिलहाल इसको इतना ही, देखते हैं टॉप। नमस्कार।